NAGENDRA KUMAR। तब डॉक्टर विश्वरूप जी का वीडियो देखा तो वो सारा ट्रीटमेंट फल के ये ऐसा था, तो वो भी चूँकि वही वाली बात आई कि बड़ी मुश्किल से अपने लेवल पर शुरू किया। तो डायटोर जब हम लेते थे और जो इफ़ेक्ट होता था, हमने जब डीआईपी फर्स्ट टाइम में शुरू किया तो ठीक एकदम हमको लगा कि एकदम बिल्कुल दवा के जैसा यूरिनेशन होने लगा। हाँ, लेकिन मेरे साथ दिक्कत हुई कि उस डीआईपी को हम कभी पंद्रह दिन, कभी एक महीना, कभी अठारह दिन, इससे ज़्यादा कंटिन्यू नहीं कर पाए। बहुत सारा वहाँ बैरियर है, उपलब्धता नहीं होती है देहात में, <coughs> नारियल पानी वगैरह सारा कुछ, <coughs> तो कंटिन्यू हम नहीं कर पाए। लेकिन इस चीज़ को हमने देखा कि जब असमर्थ हुए तो छोड़ दिए, तो फिर रिअकरेंस हो गया, फिर बढ़ने लगा, फिर स्टार्ट किए, फिर एक हफ्ता में फिर ये होने लगा। इस तरह से हमने करीब तीन बार किया, परखा और इफेक्ट आने लगा, तो कंटिन्यू नहीं कर पा रहे थे। तो इसी तरह से ये चलता रहा। और वही एस आई टी सब भी आज तक अब अभी भी होता है, अभी भी पानी भरा हुआ है। तो वही जो उपलब्ध रहा, कभी डी आई पी का आ, उपलब्धता रही तो वो ले लिए, कभी यदा कदा कभी डायटोर भी मजबूरन में लेना पड़ जाता है जी। तो वो करके तो फिर उसके बाद एक दिन डॉक्टर साहब का वीडियो देखा, डॉक्टर ए के पांडे जी का। डॉक्टर ए के पांडे जी का एक वीडियो हमने देखा कि एक पलदार व्यक्ति है जो पलदारी का काम करते हैं और वो इनके क्लिनिक में गए हैं और उनका ट्रीटमेंट एक साल से करीब चल रहा है और उनका कमर से सीधा नहीं हो पा रहे हैं, झुके ही जा रहे हैं, एक साल से ट्रीटमेंट चल रहा है। तो उसको इन्होंने क्या किया है कि उनका नर्व्स वगैरह पकड़ करके लिटा करके और जो स्टिमुलेशन करके और 50% वही क्लिनिक में इन्होंने खड़ा कर दिया, सीधा कर दिया। तो इस वीडियो को देखने के बाद में हमें बिल्कुल एक आशा की किरण नज़र आई और हमने कहा कि नहीं, रोग हमारा बहुत बड़ा नहीं है, बस हाथी के सूंड में अगर चूंटी घुस जाए तो क्या उसका हाल होगा, वही स्थिति लगता है मेरी भी है। सो सही मेल नहीं हो रहा है, तो उससे काफ़ी प्रभाव थी। अब, अब रही बात कि अब हम मचल गए कि डॉक्टर साहब से हम मिले कैसे, तो इन तो अस्थायी रूप से देहरादून में रहते हैं। फिर हमने पता किया देहरादून में तो कभी कभी ज़्यादा कदा जहाँ तहाँ लखनऊ में या कहीं में कैंप में जाते हैं, विश्वरूप जी के नेट ये पर कभी कभी लोग एक प्लेटफॉर्म पर आते हैं। तो ये सारा कुछ देखने के बाद में मचल रहा था। तो पिछले ठंडा में तो हम देहरादून जाने के लिए भी तैयारी की, लेकिन फिर वही बैरियर कि भाई हम हंड्रेड, हम कहे नाइन्टी नाइन परसेंट कन्विंस्ड हैं, लेकिन हमारा सराउंडिंग दस परसेंट पर है, तो हम इम्प्लीमेंट कर ही नहीं सकते हैं। नहीं गए। तब ये पता चला कि डॉक्टर साहब यहाँ खुद आ रहे हैं। फिर हमें एक लगा कि होप ये हुआ। फिर इनका हमने वर्चुअल ओपीडी लिया।
कहाँ आए?
आने वाले थे पटना इसके पहले, तब का लगा इसके पहले जो आना था, जो सुमन जी का ये ये हादसा हुआ था उसके पहले यहाँ आने वाले थे। तो फिर लगा कि ये हुआ। तो उसके पहले जो है चूँकि दिसंबर में हम करीब पच्चीस दिसंबर को पिछले साल इनका हमने वर्चुअल ओपीडी लिया। तो वर्चुअल ओपीडी में फिर उन्होंने जो रिकमेंड किया, तो फिर वही वाली बात आ गई कि हम जितना कन्विंस्ड है वो अब हो नहीं पा रहा है, हम सब इकट्ठा नहीं कर पा रहे हैं। तो हमने फिर ये डॉक्टर साहब से बात किया कि डॉक्टर साहब हम तो हंड्रेड परसेंट कर भी नहीं पा रहे हैं और इसलिए हम ब्लेम भी सिस्टम को हम कैसे दें, लेकिन हमें लगता है कि अब जब अब तक आपसे मिलेंगे नहीं तब तक ये नहीं होगा। तो उन्होंने भी बोला कि हाँ तब तो अब आपको आपको आना पड़ेगा यहीं। तो अब देहरादून जाना मेरे लिए बड़ा मुश्किल। तब यहाँ पता चला, हमने कहा कि अब तो ज़रूर मेरे लिए यहाँ के बारे में आ, वीडियो देखा और उस वहाँ ऑलरेडी हमारा आ, मतलब वर्चुअल ओपीडी के कारण एक आ, ये बना हुआ है, WhatsApp ग्रुप बना हुआ है।
यहाँ यहाँ
तो थर्ड आई से जो भी ये होता है वहाँ तो मैसेज में आ, आते रहता है।
नहीं आज जो आप यहाँ आए ये किस तरह की
जी वीडियो मैं वीडियो देख करके ही आया हूँ। वीडियो देख करके ही हमने कई लोगों को खबर किया, उनका इनका वीडियो बराबर मैं देखता रहता हूँ, विश्वरूप जी का इनका ये देखता रहता हूँ। तो एक वीडियो में इनको देखा, एक इंडिया आशुतोष पाठक जी का अभी हाल में इंडिया डिबेट पर आ, इनका प्रोग्राम हुआ था, तो उन्होंने कहा कि हम डॉक्टर साहब को एक जुलाई को हमने पटना में मांगा है समय, और वो इतना प्रभावित हुए कि बोले कि अब तो हम आपको पूरे हिंदुस्तान में मतलब युद्ध स्तर पर पहुंचाएंगे। हाँ, तो हमें पता था कि एक जुलाई को, तब पता चला कि यहाँ ये तीन तीन दिन का सेमिनार भी है। हाँ, तो फिर हमने कंफर्म किया, फिर डॉक्टर सुमन जी का नंबर मिला हाँ, उसी वीडियो से, और डायरेक्ट हमने सुमन जी से बात किया। और लेकिन फिर वही असमर्थता हमारे साथ कि अब हम चाह तो रहे हैं, मेरे लिए तो गोल्डन चांस छूटा जा रहा है। तो डॉक्टर सुमन बहुत कोऑपरेट की और समझिए कि आज उन्हीं के कारण हम पहुंच पाए हैं, वरना आज भी बहुत सारे बैरियर्स तोड़ करके आना पड़ा है, लेकिन उनका काफ़ी काफ़ी सहयोग रहा।
जी जी जी।
क्या बताया उन्होंने क्या कहा?
उन्होंने बताया कि सो आपको ये बताइए कि क्या-क्या दिक्कतें हैं। हमने जब उनसे बात किया कि हमारे पास ये प्रॉब्लम है और हम डॉक्टर साहब से फिजिकल टच चाहते हैं, क्योंकि हमने वर्चुअल ये लेके देखा है, लेकिन जो अब ट्रीटमेंट जो जो मतलब फिजिकली हो सकता है वो चीज़ तो हमको कतई नहीं होगा, और हमको उस पर हंड्रेड परसेंट तो नहीं कहेंगे, नाइन्टी नाइन परसेंट, एक परसेंट गॉड के लिए हम छोड़ते हैं, जगह देते हैं, नाइन्टी नाइन परसेंट भरोसा है, तो इसलिए फिजिकल टच हमें चाहिए।
तो आज आप अपने सही जगह पे आ गए है ना?
जी, आज आज सही जगह पर आ गए हैं।
तो कितने दिन का शिविर है आपका यहाँ?
तीन दिन का शिविर है ये, पाँच तारीख को शाम आठ बजे तक चलेगा और आ, आगे क्या होता है सो देख।
चलिए आपकी शुभकामना है मेरी तरफ़ से कि आप बिल्कुल अपने पैरों पे ही चल के जाइए, है ना?
जी जी जी, बिल्कुल बिल्कुल, हम तो पूरा ये है, कहे ना कि हाँ जी।
है ना? ये हमारे तरफ़ से आपके लिए है। तो।